नमस्कार दोस्तों, Deep Electronics LAB में और एक नया और फ्रेश वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि टीवी के अंदर ज़्यादा दिन चलने के बाद जो काला काला धब्बा आ जाती है, उस काले काले धब्बे को हम कैसे दूर कर सकते हैं। जो लोग टेक्नीशियन है उन लोगों को पता होगा कि हमारे डिस्प्ले के पीछे जो रिफ्लेक्टर सीट लगे होते हैं, उस सीट के अंदर बैकलाइट ज़्यादा दिन चलने के बाद कुछ काला काला सा जो काली होता है ना, वो अटक जाती है स्याही की तरफ से। तो उसको रिमूव करने के लिए हमें कौन सा लिक्विड को इस्तेमाल करने होते हैं और हम लोग कैसे उसको दूर कर सकता हूँ, सारे जो चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा आज के इस वीडियो के अंदर। तो चलिए हमारे वीडियो के ऊपर और आपको बताता हूँ कि कहाँ पे कौन सा लिक्विड को आपको किस तरीके से इस्तेमाल करनी है, सारे चीज़ मैं आपको बताता हूँ।
टीवी के अंदर से काले धब्बे को रिमूव करने के लिए सबसे पहले आपको पैनल को खोलने के बाद ये वाला जो पीछे का रिफ्लेक्टर सीट होता है, इस वाले रिफ्लेक्टर सीट को आपको बाहर निकाल लेना है ध्यानपूर्वक। उसके बाद आपको एक अच्छे सरफेस पर रखना पड़ेगा ताकि जब हम इसके अंदर घोंसा घोंसी करेंगे उस समय हमारा पीछे साइड ख़राब ना हो जाए। उसके बाद हमें ज़रूरत पड़ेगी कटन्स की। ये जो कटन है ना, ये अपने काम के लिए बहुत ही माहिर है। ये कटन जितने भी काले धब्बे होते हैं, जितने भी सारे जो डस्ट होते हैं, इसको रिमूव कर लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले तो हम ऊपर ऊपर से सिर्फ जो काली है ना उसको हम रिमूव कर लेंगे। यहाँ पे देखिए, काली को रिमूव करने के बाद हम लोग दूसरा एक लिक्विड को इस्तेमाल करेंगे। वो लिक्विड सभी के घर में होते हैं लेकिन उसका नाम नहीं पता है। उसको करने से पहले तो मैं थोड़ा सा ऊपर ऊपर से हल्का सा करके रिमूव कर लेता हूँ और उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि वो लिक्विड कौन सा है और सभी के घर में क्यों होता है। यहाँ पे देखिए, पहले जो सूखा कपड़े होते हैं, सूखा कपड़े यानी कि ये जो कर्टन है, इस कर्टन की मदद से हम लोग इसको रिमूव कर रहा हूँ और जितने भी मतलब ऊपर ऊपर का जो काली थे ना, वो ये सोख लेगा। और सोखने के बाद जो है हमें जो नीचे जो चिपका हुआ रहता है ना काली को, उसको हमें रिमूव करना पड़ेगा। वो खाली हाथों से नहीं हो पाएगा, इसलिए हमें उसके लिए लिक्विड को इस्तेमाल करना पड़ेगा। और मैं आपको बता देना चाहूँगा कि अगर आप में से किसी को भी ये वाली कॉटन को ख़रीदना है ना, तो आपको हमारे online store Deep electronics lab shop dot in वहाँ पे मिल जाएंगे। यहाँ पे देखिए, बहुत सारे जो डस्ट है या काली है वो कम हो चुका है और अब बारी आते हैं लिक्विड को इस्तेमाल करना। तो वो वाले लिक्विड को इस्तेमाल करने के बाद अभी ये जो दिख रहा है ना, ये सारे दूर हो जाएंगे। तो उसको बोला जाता है कोलिन, जो कि कांच वगैरह को पोंछने के लिए इस्तेमाल की जाती है। वो वही वाला कोलिन को हम लोग इस्तेमाल करता हूँ। यह वाला देखिए, जो कि ये कोलिन जो हमारा बर्तन सॉरी ये जो कांच वगैरह है ना, उसको जो क्लीन करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। तो हम लोग एक फ्रेश कटन लेंगे और ये कटन आपको बहुत सारे इजीली मिल जाएंगे मोबाइल दुकान रिपेयरिंग के शॉप के अंदर। अगर आपके आसपास कोई भी किसी भी जगह पे ये वाली कॉटन नहीं मिल रहा है तो आप हमारे ऑनलाइन स्टोर पे ले सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया हुआ है, ऊपर आपको अगर गूगल पे जाके सर्च करोगे तो वहाँ पे आपको मिल जाएंगे। तो जल्दी से मैं इसको साफ़ कर लेता हूँ और साफ़ करने के बाद आपको दिखाता हूँ कि हमारा जो ये जो क्लीनिंग का प्रोसेस है ना, ये सक्सेसफुली कंप्लीट होता है या नहीं।
तो यहाँ पे एक चीज़ आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है कि हमने यहाँ पे जो वाइट कॉटन का इस्तेमाल कर रहा हूँ इसको रिमूव करने के लिए, जो काले काले काली था उसको रिमूव करने के लिए, तो आप अगर इस वाइट कॉटन के जगह पे कोई दूसरा टाइप का मटेरियल को इस्तेमाल करोगे तो इतना ज़्यादा सफाई के साथ एक क्लीन नहीं हो पाएगा और आपका जो टीवी के अंदर जो प्रॉब्लम था वही प्रॉब्लम आपको दोबारा देखने को मिलेगा। तो जब भी आप इस टाइप का कोई भी काम करोगे, खास करके ये वाली जो काली है ना, इसको रिमूव करने के लिए, तो आप वाइट कॉटन ही इस्तेमाल करें तो वही अच्छा रहेगा, नहीं तो आपका जो है ना इतना अच्छे तरीके से क्लीन नहीं हो पाएगा और हमारा पिक्चर भी सही से नहीं दिखाई देगा। तो आप, आप देख सकते हो कि पहले जो रिफ्लेक्टर कैसा था और आपको ये रिफ्लेक्टर कैसा दिख रहा है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको पता चल गया है कि हमें अगर टीवी के अंदर से काले काले धब्बा दिखाई दे तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा। बहुत सारे लोग जो है सोचते हैं कि ये जो काले काले धब्बे हैं ना ये रिमूव नहीं हो पाएगा तो ऐसे ही हमें देखना पड़ेगा, लेकिन दोस्तों ये होता है। मैं लगभग पाँच साल से इसी टाइप से मैं रिमूव करके देता हूँ, कोई भी प्रॉब्लम हमें दोबारा देखने को नहीं मिलता है। तो अब आप देखिए कि कितना अच्छे तरीके से हमारा ये रिमूव हो गया है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको इस वीडियो के जरिए नया चीज़ जानकारी मिला है, जानने को मिला है। तो अगर वाकई में आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिएगा। इसी प्रकार के और भी जानकारी का वीडियो देखने के लिए हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए ऑल द बेस्ट.